नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है मूंग दाल का पकौड़ा। तो अब हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। मूंग दाल का पकौड़ा झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे मूंग की छिलके वाली दाल ली है। उसको मैंने अच्छे से तीन चार घंटे के लिए भिगो के रखा था। फिर उसके छिलके निकाल लिए हैं और ये दाल रेडी है। अब हम इसके लिए लेंगे हरा धनिया, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ। और यहाँ पे मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं काट के छोटे छोटे। एक मिक्सी के बाउल में हम डाल देंगे दाल, मूंग की, हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ। फिर इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, आधा कप पानी डाला है और इसको अच्छे से दरदरा पीस लेंगे। और फिर हम इसको ऐड करेंगे प्याज। फिर हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता और हरा धनिया, बहुत सारा यूज़ किया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हमने यहाँ पे एक चम्मच रेड चिल्ली पाउडर लिया है, तो आप तीखा कम ज़्यादा कर सकते हो। आधे छोटी चम्मच हल्दी, नमक स्वादानुसार, और लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और इसको हाथ से मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखो बन के तैयार है। अब हम इसके पकौड़े तलेंगे। पकौड़े तलने के लिए मैंने एक बड़े कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और हाथ से ऐसे छोटे-छोटे गोल साइज़ के पकौड़े बना के डालना है तेल में। तेल ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, मीडियम हीट पे रहना चाहिए। ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो ऊपर से वो जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। इस तरह से छोटे-छोटे साइज़ के सब पकौड़े मैं यहाँ पे डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने छिलके वाली दाल यूज़ की थी, तो आप धुली वाली दाल भी यूज़ कर सकते हो, पर छिलके वाली दाल लेने से उसका स्वाद ज़्यादा बढ़ता है। पकौड़ा तलने के लिए दो से तीन मिनट का टाइम लगता है। यहाँ पे मैं ऐसे छोटे-छोटे साइज़ के पकौड़े यहाँ पे डाल रही हूँ। अब जब ये दो से तीन मिनट के बाद सुनहरे हो जाएंगे तो हम इसको निकाल लेंगे। इसको अच्छी तरह से पकाना है तेल में। ये देखो इस, इतना अच्छा कलर आया है, एकदम सुनहरा कलर आया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे।
और इस तरह से मैं सारे पकौड़े तल लूँगी। ये देखो हमारे पकौड़े खाने के लिए एकदम रेडी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। यहाँ पे मैंने पकौड़ों को हरी चटनी और लाल चटनी के साथ सर्व किया है। हरी चटनी पुदीना की चटनी है और लाल चटनी जो है मैंने वो लाल मिर्च की बनाई है। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। और इसको मैं रखूँगी एक हरी मिर्ची के साथ। ये देखो मैं आपको एक पकौड़ा तोड़ के दिखाती हूँ। ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट पकौड़ा तैयार है। झटपट बन के तैयार हो जाता है पकौड़ा। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। एंड नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट लिख के भी बता सकते हो कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। So guys, thanks for watching my recipe. Thank you.